हेलो किड्स, आज हम पढ़ेंगे आ की मात्रा। चलिए शुरू करते हैं। आपको पता है ना आ की मात्रा कैसे लिखते हैं? ये है हमारी आ की मात्रा।
तो बेटा इसकी साउंड क्या होती है? आ। अब हम वर्णों के साथ आ की मात्रा को मिलाकर शब्द पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट वर्ड है हमारा ब आ ज आ बाजा, त आ ल आ ताला, ग म ल आ गमला। अब ये वर्ड्स पढ़ते हैं। द आ म दाम, र आ म राम, क आ म काम, न आ म नाम, श आ म शाम। तो बच्चों आप देख रहे हो इसमें आ की साउंड निकल रही है, आ। द व आ दवा। तो बच्चों इसे हम बोलते हैं आ की मात्रा। ह व आ हवा, स व आ सवा, त व आ तवा, र व आ रवा, प आ ल क पालक, प आ ग ल पागल, च आ व ल चावल, भ आ र त भारत, क आ ज ल काजल, स म आ च आर समाचार, ह ल व आ हलवा, ब आ ज आ र बाजार, प आ ठ श आ ल आ पाठशाला, द व आ ख आ न आ दवाखाना। तो बच्चों आपको कुछ समझ में आया? ये इस तरह से कुछ वर्ड्स थे जो हमारी आ की मात्रा से थे। अब हम ये पाठ पढ़ते हैं। क आ ज ल काजल, इधर इधर आ, काजल इधर आ।
ह आ थ हाथ, स आ फ साफ, क र कर, हाथ साफ कर। ख आ न आ खाना, ख आ खा, हाथ साफ कर खाना खा। दोबारा से पढ़ते हैं एक बार। काजल इधर आ, हाथ साफ कर खाना खा, खाना खाकर पाठ याद कर, राजन बाजार जा। अब आप क्लास वन के स्टूडेंट हो तो अब आपको बिना मात्रा बोले सीधा पढ़ना चाहिए। अब आप ऐसे ट्राई करेंगे। पालक, टमाटर, गाजर ला, पूर्ण विराम। बच्चों जहाँ सेंटेंस ख़त्म होता है, जहाँ हमारा वाक्य ख़त्म होता है, वहाँ हम पूर्ण विराम लगाते हैं। मामा का कहना मान, आज का काम आज कर, तबला मत बजा, छाता लगाकर बाहर जा। तो बच्चों ये आपका पार्ट था। अब आप यहाँ पर एक्सरसाइज करेंगे। ये देखिए ये क्या एक्सरसाइज है हमारी। चित्र को उसके नाम से मिलाइए। अब यहाँ पर आपको कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं जिनको आपको मैच करना है। तो फर्स्ट वर्ड है हमारा ट म आ ट र, टमाटर। तो आप बच्चों कहाँ पर है टमाटर? This one, okay. अब इसको हम इससे मैच करेंगे। ये देखिए बच्चों ये क्या है हमारी गाजर। तो ये गाजर कहाँ है? ग आ ज र, गाजर। इसी तरीके से आप यहाँ पर सारे शब्दों को उनके चित्रों के साथ मिलाएंगे। उसके बाद हमारी अगली एक्सरसाइज है उचित स्थान पर आ की मात्रा लगाओ। बच्चों यहाँ पर इन्होंने शब्दों में से आ की मात्रा गायब कर दी है, वहाँ पर हमें आ की मात्रा लगानी है। जैसे हमारा फर्स्ट वर्ड है च व ल, सही शब्द क्या होगा? यहाँ पर हम आ की मात्रा लगाएंगे च आ व ल, चावल। तो आ की मात्रा लगाने पर यहाँ पर एक ऐसा शब्द बनेगा जिसका कोई सेंस हो। तो आपको ये शब्द यहाँ पर कंप्लीट करने हैं। यहाँ पर हमारी थर्ड एक्सरसाइज है पढ़ो, समझो और लिखो। ख प्लस आ प्लस न प्लस आ, खाना। तो बच्चों यहाँ पर आपको इस तरह से वर्डों को मिलाकर लिखना है और शब्द बनाने हैं।
अब यहाँ पर आपको ये चित्र देखकर वाक्य पूरे करो। यहाँ पर वाक्य के सामने यहाँ पर कुछ चित्र दिए हुआ है। यहाँ पर है फर्स्ट वन है आम। क्या है बच्चों ये? आम। तो आपको आम तो सबको पसंद है ना? बिल्कुल। यहाँ पर लिखेंगे हम आम, आम।
तो इस तरह बेटा आपको ये सारे शब्द पहचान कर उन शब्दों को इन वाक्यों में फिल करना है। अब आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। I hope आपको आ की मात्रा समझ में आई होगी। Bye all of you.